मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंख से कुछ नहीं होता, हौसलों से ही उड़ान होती है। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, सुप्रभात। आज के हिंदी क्लास में महादेवी वर्मा की कविता मैं नीर भरी दुख की बदली पर चर्चा करूँगा। इसके अंतर्गत कवयित्री का जीवन परिचय, कविता का पाठ एवं कविता का भावार्थ सहित व्याख्या भी करूँगा। अब आप ध्यान से सुने। कवयित्री का जीवन परिचय। महादेवी वर्मा का जन्म सन 1907 को फर्रुखाबाद, उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनके पिता गोविंद प्रसाद वर्मा भागलपुर में एक कॉलेज प्राध्यापक थे। माता हेमरानी देवी एक कर्तव्यपरायण एवं धर्मपरायण कर्तव्यनिष्ठ महिला थी। महादेवी वर्मा की प्रारंभिक शिक्षा इंदौर में मिशन स्कूल में तथा आगे की शिक्षा क्रॉस्थवेट गर्ल्स कॉलेज इलाहाबाद में हुई। क्रॉस्थवेट कॉलेज में सुभद्रा कुमारी चौहान के संपर्क में इनके साहित्यिक जीवन की शुरुआत हुई। महादेवी का विवाह अल्प आयु में ही बरेली के पास नवाबगंज कस्बे के निवासी स्वरूप नारायण वर्मा के साथ हुआ, लेकिन इनको वैवाहिक जीवन के प्रति विरक्ति सी रही। आपने लंबे समय तक प्रयाग महिला विद्यापीठ में प्राचार्य के रूप में कार्य किया। इनका निधन उन्नीस सौ सतासी में इलाहाबाद में हुआ। महादेवी वर्मा छायावादी युग की प्रमुख कवयित्री हैं। इनके काव्य में अंतर्मन की वेदना एवं पीड़ा की अभिव्यक्ति एवं अज्ञात अलौकिक सत्ता के प्रति समर्पण का भाव मिलता है। इस कारण महादेवी वर्मा को आधुनिक युग की मीरा भी कहा जाता है। काव्य लेखन के साथ इन्होंने रेखाचित्र, संस्मरण एवं निबंध आदि गद्य विधाओं में भी सफलता प्राप्त की है। रेखाचित्र एवं संस्मरण विधा को महादेवी जी ने नई ऊंचाई प्रदान की है। इन्होंने संस्मरणों में साधारण से प्राणी एवं पशु पक्षियों को प्रधान चरित्र बनाकर मार्मिक तथा भावात्मक शैली के बल पर इनको असाधारण व्यक्तित्व प्रदान किया है। इनकी श्रृंखला की कड़ियां 1942 रचना से हिंदी साहित्य में स्त्री विमर्श की शुरुआत मानी जाती है। प्रमुख रचनाएँ निहार, रश्मि, नीरजा, संध्या गीत, दीपशिखा, यामा काव्य संग्रह, अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएँ, पथ के साथी, मेरा परिवार रेखाचित्र संस्मरण, श्रृंखला की कड़ियाँ, विवेचनात्मक गद्य, साहित्यकार की आस्था एवं अन्य निबंध।
पुरस्कार। महादेवी वर्मा को सेक्सरिया पुरस्कार 1934 नीरजा के लिए, मंगला प्रसाद पारितोषिक 1943, पद्म भूषण 1956, ज्ञानपीठ पुरस्कार उन्नीस यामा काव्य संग्रह हेतु, पद्म विभूषण 1988 मरणोपरांत।
आइए अब कविता का पाठ करते हैं। मैं नीर भरी दुख की बदली, स्पंदन में चिर निस्पंद बसा, क्रंदन में आहत विश्व हंसा, नैनों में दीपक से जलते, पलकों में निर्झरनी मचली। मेरा पग पग संगीत भरा, श्वासों से स्वप्न पराग झरा। नभ के नौ रंग बूनते दुकुल, छाया में मलय बयार पली। मैं क्षितिज भ्रिकुटी पर घीर धुमिल, चिंता का भार बनी अविरल। रजकन पर जल कन हो बरसी, नौजीवन अंकुर बन निकली। पथ को न मलिन करता आना, पथ चिन्ह न दे जाता जाना। सुधी मेरे आँगन की जग में, सुख की सिहरन को अंत खिली। विस्तृत नभ का कोई कोना, मेरा न कभी अपना होना। परिचय इतना इतिहास यही, उमरी कल थी मिट आज चली। आइए अब कविता का भावार्थ समझते हैं। प्रस्तुत कविता मैं नीर भरी दुख की बदली महादेवी वर्मा द्वारा रचित है। इस कविता में कवित्री अपनी मन की दुख, पीड़ा और वेदना को प्रकट की है। कवित्री कहती है कि एक लड़की माटी की गुड़िया के समान है, जिसे अपने जिंदगी के हर मोड़ पर टूटने और बिखरने का डर बना रहता है। उसकी जिंदगी में परेशानियों का सफर हमेशा चलता रहता है। लड़की के पैदा होने पर परिवार दुखित होता है और यदि पहले ही पता चल जाए कि गर्भ में लड़की है तो उसे गर्भ में ही मार दिया जाता है। कुछ बड़ी हुई तो बाल विवाह का डर, वो भी नहीं हुई तो गिद्ध की तरह हर वक्त घूरती मनचलो नजरों का खौफ। यदि लड़की पढ़ने लिखने गई तो अवसरों का डर, क्योंकि यदि अवसर मिल गए तो उसे कीमत चुकाने का डर, शादी के लिए दहेज का डर, और यदि गलती से ससुराल के इच्छा के अनुसार माता पिता ने कम दहेज दे दिया तो ससुराल की पता प्रताड़ना का डर। यदि औरत के जीवन में दुर्भाग्य से पति न रहा तो समाज का डर। कुछ इसी तरह एक लड़की की जिंदगी तमाम परेशानियों के साथ चलती रहती है। कवियत्री कहती है, मैं नीर भरी दुख की बदली, स्पंदन में चिर निस्पंद बसा, क्रंदन में आहत विश्व हंसा, नैनों में दीपक से जलते, पलकों में निर्झरनी मचली। मेरा पग पग संगीत भरा, श्वासों से स्वप्न पराग झरा, नभ के नौ रंग बूनते दुकुल, छाया में मलय बयार पली। कवित्री कहती है कि मैं जल से भरी हुई दुख की बदली हूँ। मैंने अपने कंपन में सनातन तथा अचल प्रियतम को बसा रखा है। जिस प्रकार मेघ का गर्जन सुनकर गर्मी से दुखी संसार हर्षित हो उठता है, उसी प्रकार मेरे गीतों का विलाप सुनकर सारा संसार प्रसन्न होता है। जिस प्रकार मेघों में बिजली के दीपक जलते हैं, उसी प्रकार मेरे नेत्रों में वेदना की ज्वाला जल रही है। जिस प्रकार मेघों से जल की धारा बरसती है, उसी प्रकार मेरे नयनों से सदैव आँसू भी बहते रहते हैं। जिस प्रकार वर्षा की धाराओं में संगीत भरा है, उसी प्रकार मेरा जीवन भी प्रेम के संगीत से भरा हुआ है। जिस प्रकार पावस ऋतु में सुगंधित पवन चलता है, उसी प्रकार मेरी श्वासों में भी प्रेम की सुगंध है। जिस प्रकार प्रकाश से बादल अनेक वर्ण या रंगों के हो जाते हैं, उसी प्रकार प्रकाश के अनेक वर्णों से भरा दुकुल आंचल सुशोभित होता है। जिस प्रकार बादलों की छाया में शीतल, मंद और सुगंधित पवन चलता है, उसी प्रकार मेरे गीतों की छाया में अन्य मनुष्य, मनुष्यों की शीतलता और सुख प्राप्त होता है। मैं क्षितिज भ्रिकुटी पर घिरी धुमिल, चिंता का भार बनी अविरल, रजकन पर जलकन हो बरसी, नौजीवन अंकुर बन निकली। पथ को न मलिन करता आना, पथ चिन्ह न दे जाता जाना, सुधी मेरे आँगन की जग में, सुख की सिहरन हो अंत खिली। विस्तृत नभ का कोई कोना, मेरा ना कभी अपना होना, परिचय इतना इतिहास यही, उमरी कल थी मिट आज चली।
कवियत्री आगे कहती है कि जिस प्रकार घटा पहले क्षितिज पर धूमिल सी दिखाई देती है और फिर निरंतर घनीभूत होती जाती है, उसी प्रकार मेरी भ्रिकुटी पर चिंता घिर आई है और निरंतर गंभीर होने लगी है। जिस प्रकार घटा भूमि के ऊपर जल बरसाती है और फिर उसमें से अंकुर निकलते हैं, उसी प्रकार मैं भी अन्य व्यक्तियों के ऊपर अपनी करुणा बरसाती हूँ, जिसके द्वारा उसमें नवीन जीवन का संचार होता है।
कवित्री आगे कहती हैं, घटा के आने के समान ही मेरे आने से संसार का मार्ग मलिन नहीं होता है, और जब मैं यहाँ से जाती हूँ तो यहाँ मेरा कोई पद चिन्ह शेष नहीं रह जाता। आकाश में जब घटा आती है तो वह आकाश के मार्ग को मलिन नहीं करती, और जब जाती है तो आकाश पर उसका कोई पद चिन्ह शेष नहीं रहता। जिस प्रकार मनुष्य घटा का स्मरण करके हर्ष से भर उठता है, उसी प्रकार मेरे आगमन के स्मरण से भी व्यक्ति में हर्ष जाग उठता है। कवित्री आगे कहती हैं, जिस प्रकार इस विराट आकाश के किसी भी कोने पर घटा का अस्थायी वास नहीं होता, उसी प्रकार इस विशाल संसार में किसी वस्तु पर भी मेरा अधिकार नहीं है। जिस प्रकार घटा उमड़ कर आती है और फिर शीघ्र ही विलीन हो जाती है, उसी प्रकार मेरा परिचय तथा इतिहास इतना ही है कि कल मेरा जन्म हुआ था और अंत में मैं मिट्टी में मिल जाऊंगी। यहाँ जीवन की क्षणभंगुरता की ओर संकेत है।